तापमान में वृद्धि से घटती जा रही है सर्दियां। जी हाँ, सर्दियों का दिन है, लेकिन देखिए दिसंबर में भी सर्दियां कितनी कम नजर आती है और इसमें मुख्य कारण तापमान में वृद्धि है। ग्रीन हाउस के कारण ओजोन परत का नुकसान हो रहा है और इस नुकसान की वजह से देखिए कि परिवर्तन कितना ज्यादा होने लगा है, प्रदूषण क्या हो गई है, उसकी स्थिति क्या हो गई है। ओजोन के नुकसान से तापमान में हो रहा परिवर्तन, जब ओजोन को नुकसान होगा, हमारे एटमॉस्फेयर के ये लेयर्स हैं और जब ओजोन में नुकसान होता है तब तापमान में परिवर्तन होता है। वायु प्रदूषण का मानव स्वास्थ्य पर गंभीर असर पड़ रहा है और इससे कई सारी बीमारियां भी उत्पन्न हो रही हैं। प्रदूषण की वजह से लोगों को स्वास्थ्य संबंधी विकार यानी कि समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। दूषित हवा में सांस लेने से लोगों को परेशानी हो रही है। जब हमारा एटमॉस्फेयर, जब हमारा बात करें प्रदूषण की वजह से वातावरण जो है वो पूरी तरीके से दूषित होता है, तब उस दूषित हवा में सांस लेना लोगों के लिए परेशानी का सबब बन जाता है। इससे कई सारी परेशानियां उत्पन्न होती हैं। सीने में जकड़न, आंखों में जलन जैसी समस्याएं, कई सारी अहम समस्याएं। फैक्ट्रियां स्थापित की जा रही हैं जिससे धूल प्रदूषण की समस्याएं बढ़ती जा रही हैं और इन समस्याओं के बीच आम लोगों की जिंदगी पर यह असर कर रहा है। आम लोगों की जिंदगी इससे काफी ज्यादा प्रभावित हो रही है। दिन या रात प्रदूषण की स्थिति ऐसी हो गई है कि सांस लेना मुश्किल हो गया है। देखिए दिल्ली की अगर हम बात करें तो मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। अरविंद केजरीवाल ने ऑड इवन सिस्टम लागू किया है और कहीं ना कहीं ये सिस्टम कारगर भी है, क्योंकि प्रदूषण पर बिगड़ते स्थितियों पर नियंत्रण करने के लिए एक सख्त कदम उठाना जरूरी है और यही सख्त कदम दिल्ली सरकार ने उठाया है। हालांकि बिहार की अगर बात करें तो वहां की भी स्थिति से आपको अवगत कराएंगे। बात करेंगे बिहार सरकार के जल जीवन हरियाली की। देखिए स्थितियां प्रदूषण की वजह से बिगड़ती हैं तो ये देखने को मिलता है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स बिगड़ता है।